मुंबई इंडियंस और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच IPL 2024 का पचपनवां मुकाबला खेला जाएगा। एक और जहां हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली मुंबई की टीम लगभग प्लेऑफ से बाहर हो चुकी है, वहीं हैदराबाद के पास जीत कर आगे बढ़ने का मौका है। मुंबई अपने घरेलू दर्शकों को जीत का तोहफा देना चाहेगी। ऐसे में ये मैच कांटे की टक्कर वाला होना तय है। अब यदि आप इस हाई वोल्टेज मुकाबले में फैंटेसी टीम बनाना चाहते हैं तो यहाँ कुछ खिलाड़ियों के सुझाव हैं जो आपको सोमवार के मैच में बड़े इनाम दिलाने में मदद कर सकते हैं। तो वीडियो पूरी देखें। मुंबई इंडियंस और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच कांटे की टक्कर वाला मुकाबला खेला जाना है। ये मैच मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। वानखेड़े स्टेडियम बल्लेबाजों के लिए स्वर्ग माना जाता है। अब यदि वानखेड़े की पिच की बात करें तो हर कोई ये बात अच्छी तरह जानता है कि इस पिच पर बल्लेबाजों का बोलबाला रहता है। यहाँ पर गेंद बल्ले पर काफी अच्छे तरीके से आती है। इतना ही नहीं, छोटी बाउंड्री होने के चलते बल्लेबाज जमकर रन बनाते हैं। इस मैदान पर IPL में सबसे अधिक छक्के लगे हैं। इसके अलावा वानखेड़े में स्पिनर्स की काफी पिटाई होती है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ तेज गेंदबाजों को फायदा मिलता है। मुंबई इंडियंस अपना पिछला मैच वानखेड़े में ही हारी थी कोलकाता के खिलाफ। अब देखना ये होगा कि आज वो मैच जीत पाती है या नहीं। अब बात करते हैं आज की ड्रीम इलेवन टीम की। तो सबसे पहले हम लेंगे विकेट कीपर के तौर पर हेनरी क्लासन को। अच्छे खासे फॉर्म में चल रहे हैं, रन भी बनाकर दे रहे हैं और स्टंप्स के पीछे भी कमाल करके दिखा रहे हैं। दूसरी अगर हम लोग बात करते हैं बैट्समैन की, तो सबसे पहले नाम आता है सूर्य कुमार यादव का, फिर आता है Rohit sharma का, फिर तिलक वर्मा, फिर ट्रेविस हेड और लास्ट में अभिषेक शर्मा। ये पांचों के पांचों प्लेयर अच्छे खासे फॉर्म में चल रहे हैं। पिछले मैच में Rohit sharma ऐसे सब्स्टिट्यूट आए थे, लेकिन इस बार वो अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकते हैं क्योंकि बहुत टाइम हो गया उनके बल्ले से हमने स्कोर नहीं देखा और वानखेड़े में होम ग्राउंड है, अच्छे खासे रन बनाते हैं और उनका रिकॉर्ड भी अच्छा है। दूसरी तरफ अगर बात करी जाए सूर्य कुमार यादव की, तो पिछले मैच में अच्छे खासे रन बनाए थे, तो आज भी वानखेड़े में अच्छे खासे स्कोर कर सकते हैं। उसके बाद आता है तिलक वर्मा का। पिछला मैच उनका अच्छा नहीं गया था, लेकिन आज उनके बल्ले से आपको अच्छे खासे स्कोर देखने को मिल सकते हैं। ट्रेविस हेड अच्छे खासे फॉर्म में चल रहे हैं, अगर वो रन बनाते हैं तो भी ठीक, अगर नहीं बनाते तो भी ठीक, क्योंकि उनका बल्ला अगर बोला तो फिर उन्हीं का ही बल्ला बोलता है। अभिषेक शर्मा चंद गेंदों में अच्छा खासा स्कोर करके जाते हैं, तो ये आपकी टीम में होने बिल्कुल जरूरी है। अब आते हैं ऑलराउंडर। तो ऑलराउंडर के तौर पर आप पहले रखेंगे हार्दिक पांड्या को। बल्लेबाजी से नहीं तो गेंदबाजी से अपना दमखम दिखाते ही हैं और अच्छे खासे फॉर्म में भी अभी ठीक ठाक फॉर्म में चल रहे हैं, तो ये आपकी टीम में होने बिल्कुल जरूरी है। दूसरी तरफ है नीतीश रेड्डी, जो कि अच्छा खासा स्कोर कर रहे हैं और टीम में अगर रहे तो आपको हरदम फायदा ही देके जाएंगे। अब बात आती है बॉलर्स की, तो बॉलर्स में पहले आते हैं जसप्रीत बुमराह, जो कि फिलहाल हाईएस्ट विकेट टेकर है, तो वो आपकी टीम में रहेंगे तो आपको उतना ही फायदा मिलेगा। वानखेड़े में अच्छा खासा उनका रिकॉर्ड है, विकेट लेने का भी, रन बचाने का भी। और फिर आते हैं पैट कमिंस, अच्छे खासे फॉर्म में चल रहे हैं, गेंदबाजी भी करते हैं, बल्लेबाजी का अगर मौका मिले तो बल्लेबाजी में भी अपनी टीम को फायदा देके जाते हैं। तीसरा आते हैं टी नटराजन, अच्छी खासी यॉर्कर डालते हैं, विकेट भी लेने की हिम्मत रखते हैं और रन भी रोकते हैं, तो टीम को फायदा ही फायदा देते हैं। अब बात आती है कप्तान और वाइस कप्तान की। कैप्टन के तौर पर आज आप रख सकते हैं ट्रेविस हेड को और वाइस कैप्टन के तौर पर आप आज रख सकते हैं Rohit sharma को। ये हमारी पहली चॉइस थी। दूसरी चॉइस आप कैप्टन के तौर पर रख सकते हैं Rohit sharma को और वाइस कैप्टन के तौर पर रख सकते हैं सूर्य कुमार यादव को।